नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आपके एग्ज़ाम अब शुरू ही होने वाले हैं, कुछ घंटे ही बचे हैं और कुछ बच्चों के तो शुरू भी हो चुके हैं। सुबह से लगातार कमेंट्स मेरे इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर और फेसबुक पर बच्चों के आ रहे हैं कि सर डेढ़ घंटे का एग्ज़ाम जो हो गया है ccsu university का, उस एग्ज़ाम में कैसे हो पाएगा। हालांकि मैंने पिछले वीडियो में ये क्लियर कर दिया था कि आपके पास इस बार चॉइसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो आपका एग्ज़ाम जो है पहले की तुलना में काफ़ी अब ईजी हो गया है, उतना हार्ड नहीं है। लेकिन फिर भी बच्चों के सुबह से कमेंट आ रहे हैं मेरे वीडियो पर, इंस्टाग्राम पर और फेसबुक पर कि सर कुछ बताइए कि डेढ़ घंटे में हम कैसे एग्ज़ाम को अटैम्प्ट कर पाएंगे। तो मेरा आज का वीडियो इसी के ऊपर है कि डेढ़ घंटे में हम किस तरह से टाइम मैनेजमेंट करें कि हमारे अच्छे मार्क्स ccsu university के एग्ज़ाम में आ जाएं। तो पहला तो आप सबका स्वागत है मेरे educational channel educator of Delhi में। मेरा नाम mukesh kirar है। मैं आपके बीच में लॉ से जुड़े हुए कुछ एजुकेशनल वीडियोस, लेक्चर्स आपके बीच में लाता रहता हूँ। वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, आपके कमेंट्स के थ्रू मुझे पता लगता रहता है। तो जिन भी लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको एग्ज़ाम के दौरान इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहें और आप उससे जुड़े रहें। तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। आपके कमेंट्स कुछ भी चीज़ पर हो सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके सभी कमेंट्स का जवाब दूं। तो आइए शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को। आज का वीडियो हमारा टाइम मैनेजमेंट के ऊपर है। ccsu university exam 2022 में इस बार जो पैटर्न है वो डेढ़ घंटे के एग्ज़ाम का हो गया है और डेढ़ घंटे में ही आपको एग्ज़ाम को करना है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है कि सर टाइम मैनेजमेंट को किस तरह से करें। तो उन्हीं बच्चों के लिए मैं एक नया वीडियो लेके आया हूँ जिसमें मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप इस तरह से अगर एग्ज़ाम अटैम्प्ट करेंगे तो आपका पूरा एग्ज़ाम हो जाएगा। तो जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ का जो एग्ज़ाम का नया पैटर्न आया है उसके ऊपर है। इसमें जो हमारा एग्ज़ाम है वो तीन सेक्शंस में आता है। वो तीन सेक्शन है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन ए के अंदर टोटल पाँच क्वेश्चन आपको आएंगे, उसमें से आपको केवल दो क्वेश्चन करने हैं और दोनों क्वेश्चन के दस मार्क्स हैं। इसके लिए मैंने आपको ये कहा है कि आप दोनों क्वेश्चन के लिए ट्वेंटी मिनट रखें, यानी कि दस मिनट में एक क्वेश्चन आप कर लें, क्योंकि सेवेंटी फाइव वर्ड में लिखना है तो दस मिनट में ईजिली वो लिखा जा सकता है। तो कोशिश करें ज़्यादा लिखे ना, सिर्फ दस मिनट में वो क्वेश्चन कंप्लीट कर दे। एक से डेढ़ शीट, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, एक से डेढ़ शीट भरें और दस मिनट में एक क्वेश्चन कर लें। तो टोटल दोनों क्वेश्चन मिला के हो गए बीस मिनट। तो बीस मिनट में आप सेक्शन ए कंप्लीट कर लें। फिर आ जाइए सेक्शन बी के ऊपर। सेक्शन बी में जो है आपको तीन क्वेश्चन आएंगे, तीन क्वेश्चन में से आपको केवल एक क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है और ये एक क्वेश्चन आपका बीस मार्क्स का होगा। तो इसमें आपको जो है दो सौ शब्द, दो सौ वर्ड की लिमिट है। दो सौ वर्ड जो है आपके दो शीट में, बैक टू बैक दो शीट हो गई, यानी कि एक शीट और दो शीट। दो शीट में आप इसको भरने की कोशिश करें, कर लें और पंद्रह मिनट इसके लिए मैक्सिमम टाइम आप रखें। आप चाहें तो तीन शीट भी भर सकते हैं, पंद्रह मिनट, पाँच मिनट एक शीट का ऑन एन एवरेज मान के चलें। तो ये हो गया सेक्शन बी। आप सेक्शन सी में आ जाए। सेक्शन सी में टोटल आपके पास पाँच क्वेश्चन आएंगे, उसमें से आपको दो क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं और दोनों क्वेश्चन के जो मार्क्स हैं वो थर्टी मार्क्स ईच हैं। तो इसके लिए मैंने आपको ये रखा है कि इसके लिए आप टोटल जो टाइम रखें वो रखें 25 मिनट, टोटल 50 मिनट इस सेक्शंस के लिए रखें। 50 मिनट का मतलब है कि एक क्वेश्चन आपको 25 मिनट में कंप्लीट करना है, तो 25 मिनट प्लस 25 मिनट हो गए 50 मिनट। अब लास्ट में अगर हम देखते हैं तो टोटल टाइम हमारा तीनों सेक्शन का मिला के कितना हो गया, 20 minute plus 15 minute, 35, 35 plus 50 minute, 85 minute, total 85 minute हो गए सेक्शन ए, बी और सी। और पाँच मिनट आप इसमें रिवीजन के लिए रख लीजिए लास्ट में, तो टोटल 90 मिनट्स आपका पेपर पूरा कंप्लीट हो गया। One and half hour, one hour means sixty minute, half hour means thirty minute, thirty plus sixty minute हो गए 90 मिनट। तो 90 मिनट में इस तरह से आप पेपर अटैम्प्ट कर सकते हैं। मेरा सजेशन आपको ये है कि आप सबसे पहले पेपर जो शुरू करें वो सेक्शन सी से शुरू करें, क्योंकि थर्टी मार्क्स का पेपर है, थर्टी मार्क्स का क्वेश्चन है और टोटल सिक्सटी मार्क्स का सेक्शन है, तो ये ना छूटे। उसके बाद आप आ जाए ट्वेंटी मार्क्स सेक्शन बी के ऊपर और लास्ट में अटैम्प्ट करें सेक्शन ए। अगर एक क्वेश्चन छूटता भी है तो आपका ज़्यादा से ज़्यादा दस मार्क्स का ही क्वेश्चन छूटेगा। तो इस तरह से आप 90 मार्क्स का पेपर ईजिली अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो ccsu university का जो न्यू एग्ज़ाम पैटर्न आया उसका टाइम मैनेजमेंट मैंने आपको जिस तरह से बताया है वो ये बेस्ट टू बेस्ट है। इसी तरह से अगर आप करेंगे तो आपके अच्छे मार्क्स आने की पूरी उम्मीद है। तो आप सबको अपने एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से। सभी स्टूडेंट को अच्छा एग्ज़ाम करें, ध्यान से एग्ज़ाम करें, पूरा कंप्लीट लिख के आएँ, नीट एंड क्लीन शीट रखें और हर चीज़ के ऊपर ध्यान दें। अगर आप मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियो जो मैंने पहले ही इसमें डाल चुका हूँ उसी को आप रेफ़र करेंगे तो आपके सेवेंटी परसेंट मार्क्स गारंटेड है मेरी तरफ से। ये उसी में से क्वेश्चंस का पेपर आएगा, तो सेवेंटी मार्क्स, सेवेंटी परसेंट मार्क्स आपके ईजिली आ सकते हैं। तो मेरे वीडियोस को रेफ़र करें और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद इतना समय देने के लिए मेरे YouTube channel educator of Delhi को। जिन भी लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे एक बार फिर रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको एग्जाम से जुड़ी हुई लगातार मिलती रहे। Thanks for watching. मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो इतना समय देने के लिए मेरे चैनल को आप सबका बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। मैं आपको हर एग्ज़ाम से पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो डालता रहूँगा ताकि आपको ballb से जुड़े लेटेस्ट अपडेट मिलते रहें। Thanks for watching.